नमस्ते बच्चों, मैं पंकज कुमार सिंह आज क्लास टेंथ में हिंदी की क्षितिज पुस्तक के पाठ लखनवी अंदाज के अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ प्रस्तुत हूँ और परीक्षा उपयोगी प्रश्नों की श्रृंखला में ये दूसरा वीडियो है। तो बच्चों चलिए इस पाठ के कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। ये प्रश्न टर्म टू की परीक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो प्रश्न नंबर एक देखते हैं। नवाब साहब द्वारा खीरा खाने के तरीके से क्या उदर पूर्ति संभव है? यदि नहीं तो इस तरीके को अपनाने में व्यक्ति की किस प्रवृत्ति का आभास होता है? बच्चों, प्रश्नों को समझ करके उसका उत्तर दिया जा सकता है और प्रश्न को समझना ही सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। तो देखिए, इस प्रश्न में पूछा गया है कि नवाब साहब द्वारा खीरा खाने का जो तरीका अपनाया गया, यानी उन्होंने खीरा बिना खाए ही सूंघ कर फेंक दिया, क्या उससे पेट भरना संभव है? यदि इस तरह से खाने के तरीके को अपनाएँ तो क्या इससे कोई व्यक्ति की उदर पूर्ति, उदर यानी पेट की पूर्ति, पूर्ति यानी पूरा करना, यानी पेट को भरना संभव है? अगर अगर ऐसा तरीका कोई अपनाता है तो उसके स्वभाव को हम क्या कह सकते हैं, यानी स्वभाव कैसा दिखता है, उसकी प्रवृत्ति क्या है, उसके लक्षण क्या है, कैसे स्वभाव का वह व्यक्ति है। उत्तर देखिए, नवाब साहब ने अपनी नवाबी शान दिखाने के लिए जिस प्रकार नफासत और नजाकत दिखाते हुए आम आदमियों की तरह खीरा खाया नहीं बल्कि उसकी गंध और स्वाद से ही पेट भर लिया, ऐसे तरीके से किसी प्रकार की तृप्ति संभव नहीं हो सकती। ऐसा नवाब साहब ने अपनी रईसी और नवाबी दिखाने के लिए किया। वे लेखक को दिखाना चाहते थे कि वे सामान्य किस्म के आदमी नहीं बल्कि औरों से ऊंचे हैं। वे दिखाना चाहते थे कि इतने बड़े खानदानी रईस हैं कि खीरे जैसी तुच्छ खाद्य वस्तु उनके उदर में जाने लायक नहीं है। दिखाना चाहते थे कि खीरे जैसी तुच्छ खाद्य वस्तु उनके उदर में जाने लायक नहीं है। उनका पेट तो केवल सुगंध मात्र से ही भर जाता है। उन्होंने लेखक के सामने डकार लेकर इस बात का प्रमाण देने की भी कोशिश की। ऐसी बातों से व्यक्ति की ढोंगी प्रवृत्ति, अहंकारी स्वभाव व प्रदर्शन की भावना का पता चलता है। प्रश्न नंबर दो, नवाब साहब के किन हाव भाव से पता लगता है कि वे बातचीत के लिए उत्सुक नहीं है? तो जब लखनवी अंदाज पाठ में लेखक ट्रेन के सेकंड क्लास के डब्बे में प्रवेश करता है तो उस समय नवाब साहब उससे बात नहीं करते हैं। तो प्रश्न का उत्तर हुआ कि नवाब साहब ने लेखक को जब डिब्बे में आते देखा तो उनकी आंखों में असंतोष छा गया। उन्होंने लेखक से कोई बातचीत नहीं की क्योंकि उनके आने से उसके एकांत में बाधा आ गई थी। यहाँ तक कि उनकी तरफ देखा भी नहीं और खिड़की से बाहर देखने का नाटक करने लगे। इससे पता चलता है कि नवाब साहब लेखक से बात करने के लिए तनिक भी उत्सुक नहीं थे। प्रश्न नंबर तीन, नवाब साहब द्वारा खीरे की तैयारी का शब्द चित्र प्रस्तुत कीजिए। बच्चों, शब्द चित्र का अर्थ यह हुआ कि उस व्यक्ति के बारे में पूरा स्पष्ट रूप से विवरण दीजिए, यानी छोटी से छोटी बारीक बातें भी बताइए। ऐसा नहीं है कि चित्र शब्द का अर्थ हुआ कि कोई ड्राइंग करना है या चित्र बनाना है, तो यहाँ पर आप भ्रमित ना हो। उत्तर देखते हैं। नवाब साहब बड़े आराम के साथ पालथी मारकर बैठे थे। उनके सामने तौलिए पर कुछ ताजे कच्चे खीरे रखे हैं। वे ऐसे बैठे हैं मानो दिन भर में उन्हें एक यही महत्वपूर्ण काम करना है। धीरे से उन्होंने तौलिए को उठाया, झाड़ा और बिछाया। अब सीट के नीचे से पानी का लोटा उठाया।
उस पानी से खिड़की के बाहर करके खीरे को धोए धोए हुए खीरे तौलिए पर रखे, फिर एक खीरे को उठाया, जेब से चाकू निकाला, चाकू से खीरे का सिर काटा, एक सिरे को चाकू से गोदा, उसकी झाग निकाली, फिर बड़ी कलाकारी और कोमलता से खीरे को छीला, तत्पश्चात उसे काटकर उसकी फांकें बनाई, उन्हें एक एक करके बड़े क्रम से सजाकर तौलिए पर रखा। अब उस पर जीरा, नमक और लाल मिर्च की सुर्खी बुरकी। अब ये खीरे खाने के लिए तैयार थे। प्रश्न नंबर चार, लखनवी अंदाज पाठ में नवाब साहब की एक सनक का वर्णन किया गया है। क्या सनक का कोई सकारात्मक रूप हो सकता है? यदि हाँ तो ऐसे सनकों का वर्णन कीजिए। बच्चों, इस प्रश्न में यह पूछा गया है कि जिस तरीके से नवाब साहब ने खीरा खाया, क्या वह सनक कह सकते हैं? सनक यानी एक जुनून या पागलपन, तो ऐसा पागलपन का कोई पॉजिटिव यानी सकारात्मक रूप भी हो सकता है? अगर उसको करें तो कोई अच्छा परिणाम भी निकल सकता है। ऐसा ही वर्णन पूछा गया है। उत्तर में देखें, लखनवी अंदाज पाठ में खीरे के संबंध में नवाब साहब के व्यवहार को उनकी सनक कहा जा सकता है। सनक का सकारात्मक रूप भी हो सकता है। सनक को पूर्ण आत्मविश्वास के साथ किसी काम को करने की लगन या धुन के साथ जोड़ा जा सकता है। इतिहास में ऐसे सनकों के अनगिनत उदाहरण मिलते हैं, जैसे स्वामी विवेकानंद को ज्ञान प्राप्त करने की सनक, महात्मा बुद्ध को जीवन का सत्य खोजने की सनक, चाणक्य को नंदवंश का समूल विनाश करने की सनक, भगत सिंह को देश पर मर मिटने की सनक, महात्मा गांधी को देश आजाद करने की सनक आदि। ये ऐसे सकारात्मक पक्ष को पुष्टि करते हैं, यानी सकारात्मक रूप से सनक हो जाए तो उसका ही बहुत बेहतर परिणाम निकल सकता है। प्रश्न नंबर पाँच, लखनवी अंदाज में लेखक ने किस वर्ग पर कटाक्ष किया है और क्यों? कटाक्ष यानी व्यंग, कमेंट करना, तो किस पर व्यंग किया है? ये पूरा पाठ ही व्यंग रचना है। तो उत्तर में देखिए, लखनवी अंदाज में लेखक ने पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष किया है। लेखक द्वारा कटाक्ष का कारण ये है कि ये लोग जीवन की वास्तविकता से दूर भागते हैं, वे बनावटी जीवन शैली अपनाने में गर्व की अनुभूति करते हैं। इनका यह जीवन विरोधी अंदाज उचित नहीं ठहराया जा सकता। भोग के स्थान पर गंध से तृप्ति जैसी बातों से सामंती होना नहीं झलकता, बल्कि उसे पतनशील स्वरूप का चिट्ठा खुलकर सामने आ जाता है। यानी ये जो बनावटी जीवन शैली है, ये वास्तविक रूप से व्यक्ति का नाश करने वाली है। प्रश्न नंबर छः देखते हैं, लखनवी अंदाज पाठ को यह शीर्षक क्यों दिया गया? इसका उत्तर यदि हम लखनवी अंदाज पाठ के कहानी और घटनाक्रम के आधार पर देखें, उत्तर होगा, किसी भी रचना का शीर्षक उसके मुख्य पात्र, घटना या कथा वस्तु पर आधारित होता है। लखनवी अंदाज कहानी में सेकंड क्लास के डिब्बे में लेखक के साथ लखनऊ के एक सनकी नवाब द्वारा खीरे का स्वाद का काल्पनिक आनंद लेने की घटना का वर्णन किया गया है। पूरी कहानी रेल के डिब्बे और नवाब साहब के खीरे तक ही सिमट कर रह गई थी। जिस प्रकार नवाब साहब ने लेखक को देखकर सर्वप्रथम उनकी उपेक्षा की, फिर खीरा खाने के लिए आमंत्रित किया और स्वयं खीरे के भोग के नाम पर उसकी गंध मात्र से ही तृप्ति का अनुभव किया, वैसा लखनऊ का कोई सनकी नवाब ही कर सकता है। पूरी कहानी नवाब साहब के अंदाज से शुरू होकर नवाब साहब के अंदाज पर ही खत्म होती है, इसलिए इस कहानी का शीर्षक लखनवी अंदाज पूर्णतः सार्थक है।
प्रश्न नंबर सात देखिए, लखनवी अंदाज पाठ के लेखक को नवाब साहब ने खानदानी तहजीब, नफासत, नज़ाकत के क्या सबूत दिए? नज़ाकत और नफासत स्वच्छता और कोमलता को कहते हैं। तो इसका उत्तर होगा, लखनवी नवाब सदा से ही एक विशेष प्रकार की नफासत, नज़ाकत और खानदानी तहजीब के लिए प्रसिद्ध हैं। लखनवी अंदाज पाठ में लेखक को नवाब साहब की खानदानी तहजीब, नफासत और नज़ाकत का उदाहरण मिलता है। नवाब साहब द्वारा तहजीब का उदाहरण तब मिलता है जब वे लेखक के साथ जनाब खीरे का शौक फरमाएँ आदि शब्दों का प्रयोग करते हैं। उनकी हर क्रियाकलाप में नवाबी नज़ाकत दिखाई दे रही थी। खीरे को धोना, विशेष अंदाज में पोंछना, ध्यान से छील कर काटना, तौलिए पर सजाना उनकी नफासत के उदाहरण हैं। खीरे को बिना खाए सूंघ कर खिड़की से बाहर फेंकना और फिर से लेट जाना प्रक्रिया में उनकी नवाबी नज़ाकत दिखाई देती है। यानी नफासत, स्वच्छता और नज़ाकत, कोमलता, ये दोनों घटनाएँ नवाब साहब ने खीरा खाने के दौरान दिखाया किस प्रकार से उन्होंने स्वच्छतापूर्वक खीरे को विशेष अंदाज में काटा और खाने के बजाय सूंघ कर फेंक दिया। यानी खीरे जैसी वस्तु मात्र सूंघने से ही उनकी तृप्ति होती है, उनका पेट भरता है, ये उन्होंने कोमलता में दिखाई। प्रश्न नंबर आठ, नवाब साहब खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थककर लेट गए, इस पंक्ति में छिपा व्यंग स्पष्ट कीजिए। तो नवाब साहब द्वारा जो खीरा खाने की विशेष घटना थी उसमें विशेष जो व्यंग है, उत्तर देखिए, इसके द्वारा लेखक नवाब साहब की नज़ाकत पर व्यंग करना चाहते हैं। वे बताना चाहते हैं नवाब साहब ने बड़े यत्न से खीरे को धोया, पोंछा, उसके फांकों को और उन पर नमक मिर्च छिड़का। इतना सब कुछ करने से वे थक गए थे क्योंकि वे नाजुक नवाब थे, इसलिए वे थक कर लेट गए। तो उन्होंने इस तरीके से नज़ाकत अपनी कोमलता दिखा दी। लेखक कहना चाहता है कि लखनवी नवाबों की सारी ज़िंदगी छोटी-छोटी बातों में लग जाती है और वो इस बातों को दिखाने में बिता देते हैं। यह सुबह उठने से लेकर रात सोने तक अपनी नवाबी शान के लिए नखरे भरे अंदाज में जीवन व्यतीत करते हैं। वे जीवन भर कुछ भी नहीं करते, केवल कपोल कल्पनाओं में जीना चाहते हैं। तो नवाब साहब का यही जो तरीका था खीरा खाने का विशेष तरीके से, वो उनके अंदर छिपे उस कोमलता को दिखाने का जो विशेष अंदाज था, उसी को लेकर के यहाँ पर तैयारी और इस्तेमाल शब्द का प्रयोग किया गया और उनके इस पीछे जो भाव था दिखावे का, उस पर व्यंग किया गया है। प्रश्न नंबर नौ, नवाब साहब की यह हरकत देखकर लेखक क्या सोचने लगा? लेखक के ज्ञान चक्षु कैसे खुल गए? ज्ञान चक्षु का मतलब है कि ज्ञान की प्राप्ति हो जाना। तो लेखक सेकंड क्लास के खाली डिब्बे में यात्रा के समय प्राकृतिक दृश्य देखते हुए नई कहानी के बारे में सोचना चाहता था ताकि वह भी नई कहानी लिख सके। जब उसने अपने सहयात्री नवाब साहब को खीरा खाए बिना डकार लेते देखा तो उसके ज्ञान चक्षु खुल गए। उसे समझ में आ गया कि नई कहानी के लेखक भी इसी तरह बिना घटना, पात्र और विचार की कहानी लिखकर संतुष्टि का अनुभव कर लेते होंगे। उनकी संतुष्टि भी बिल्कुल वैसे ही दिखावटी और खोखली होती होगी जैसे ही बिना खीरा खाए पेट भरे होने जैसी डकार लेना, यानी नवाब साहब के द्वारा पेट भरे होने का जो भाव दिखाया गया, डकार लेकर दिखावा किया गया, उससे लेखक को ज्ञान हो गया कि ऐसे ही नई कहानी भी बिना किसी आधार के खोखली कहानी लिखी जाती है। प्रश्न नंबर दस, लेखक और नवाब में कौन अधिक अलगाव पसंद करता है और क्यों? अलगाव यानी दोनों में कौन ऐसे थे जो अपने स्वाभिमान को अकड़ दिखाने वाले थे? इसका उत्तर देखिए, लेखक और नवाब दोनों ही पाठ में अलगाव पसंद दिखाई देते हैं। पाठ में दिखाया गया है, पहले तो नवाब साहब अपनी नवाबी शान में अकड़ दिखाते हैं, फिर उसे देखकर लेखक भी स्वाभिमान में अकड़ जाता है, वह भी उनसे अकड़ा ही रहता है। यहाँ तक कि उनके हर कार्य में लेखक को नवाबी बुराई दिखने लगती है। यदि दोनों में से एक भी बोलना चाहता तो सबसे पहले वो पहल कर लेता। इस दृष्टि देखने पर बातचीत की शुरुआत नवाब ने की। लेखक इसके बावजूद उनकी पहल को भी नवाबी दिखावा समझकर अकड़े रहे। लेखक को लगा कि अपनी शराफत दिखाने के लिए उनसे बात कर रहा है। लेखक को उनकी यह बात भी दिखावे से भरपूर लगी। तो इस तरीके से लेखक और नवाब दोनों अलगाव पसंद दिखाई देते हैं, यानी दोनों एक दूसरे से बात करने के इच्छुक नहीं थे। तो बच्चों, ये था नवाबी अंदाज पाठ से टर्म टू के लिए कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न। फिर मिलते हैं किसी और पाठ के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। जय हिंद, जय भारत।